Hi everyone, welcome back to my channel. आज जो कलेक्टिव में Divine Feminine और Divine Masculine की एनर्जी में लेकर आई हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं कॉन्ग्रेचुलेशन बोलना चाहती हूँ सारी डीएफ को जिन्होंने अपने ऊपर इतना अच्छे तरीके से काम किया है, क्योंकि इस जर्नी में अपने रीयूनियन को अचीव करना ये मामूली बात नहीं है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। जो Divine Masculine और Divine Feminine कॉन्टैक्ट जोन में थे, वो कहीं ना कहीं Divine Feminine अब पूरी तरीके से Divine Masculine को let go कर दी हैं। जो Divine Masculine का ऑन ऑफ सिचुएशन रहता था, थर्ड पार्टी में भी है, लेकिन यहाँ पर डीएफ की भी एनर्जी उनको चाहिए। तो अब डीएफ समझ चुकी है कि बस अब ये चीज़ को मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती, आओ तो पूरी तरीके से आओ, अदरवाइज़ मेरी लाइफ से आपको जाना ही पड़ेगा। और जो डीएफ कांटेक्ट में नहीं है अपने डीएम से, सेपरेशन जोन में है काफ़ी टाइम से, वो सोल लेवल पे अपने Divine Masculine को ट्रिगर की है। किस तरीके से कि बहुत टाइम हो चुका है मेरे डीएम का कोई भी खबर नहीं है, वो आ भी नहीं रहा है, मैंने इतना अच्छा वर्क किया है तो अब मैं उनको कम्प्लीटली let go कर रही हूँ, मुझे कुछ भी मतलब नहीं है, मैं सिर्फ अपनी जर्नी पे फोकस करूँगी, मेरी ग्रोथ पर फोकस करूँगी, मेरा जो पर्पस है मैं उसे पूरा करूँगी बस। तो कहीं ना कहीं ये जो चीज़ें हुई है वो डिवाइन इंटरवेंशन हुआ है Divine Masculine के लाइफ में, कि उनको एक आईना दिखाया गया है कि उसके अंदर जो भी ईगो है, जो भी रूड बिहेवियर है अपनी डिवाइन, Divine Feminine के लिए, तो अब उनको एक आईना दिखाया गया है कि सच में मेरी गलती थी, मैंने क्या कर दिया। इन सारी चीज़ों को लेकर अब Divine Masculine बहुत बुरी तरीके से टूट रहे हैं, उनका हार्ट ब्रेक हुआ है। लेकिन जब भी कोई डिवाइन इंटरवेंशन होता है किसी के लाइफ में तो यूँ ही बहुत आसान नहीं होता है, उनको चारों तरफ से बहुत ज़्यादा रिजेक्शन मिलता है। तो Divine Feminine तो उनको कम्प्लीटली अपनी लाइफ से हटा चुकी है, साथ में जो उनके कार्मिक है वहाँ से भी उनको रिजेक्शन मिल रहा है, उनकी हेल्थ कंडीशन भी बहुत बुरी तरीके से ख़राब हो रही है, उनकी नौकरी जा रही है, अगर कोई बिजनेस है तो वो भी उसमें लॉस चल रहा है, और उनके फैमिली में भी बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा हो रहा है। मीन्स चारों तरफ से उनको रिजेक्शन ही मिल रहा है। तो वो Divine Masculine अब बिल्कुल टूट रहे हैं, बहुत ज़्यादा इंटेंस वाली एनर्जी है, पर्जिंग बहुत ज़्यादा हो रही है कि बस अब चीज़ सारी चीज़ें ख़त्म हो चुकी है, अब कुछ चीज़ें ठीक नहीं की जा सकती है। इस एनर्जी में है हमारे Divine Masculine, बट कहीं ना कहीं एक होप है उनको कि चीज़ें ठीक होगी। तो वो जो चीज़ें ख़राब हो रही उनके लाइफ में, लेकिन एक होप के साथ वो उठ भी रहे हैं कि नहीं मैं चीज़ें ठीक करूँगा। जो उनका ईगो है वो अब उनको दिखाया गया है ना, तो उसमें अब वो काम कर रहे हैं, उनको ख़त्म कर रहे हैं। जो बचपन से वो चाइल्डहुड ट्रॉमा को कैरी करके लाए हैं, अब उनको हटा रहे हैं। जो डीएफ के ड्रीम में बहुत ज़्यादा divine masculine आके उनको, उनकी हायर सेल्फ आके कनेक्ट कर रही होंगी, कुछ ना कुछ मैसेज दे रहे होंगे। और साथ में divine feminine को ट्रिपल वन और इलेवन इलेवन हो गया, ट्रिपल फाइव हो गया, ट्रिपल थ्री हो गया, ये नंबर बहुत ज़्यादा दिख रहे होंगे। तो ये रीडिंग आपके लिए है कि कहीं ना कहीं आपकी एक न्यू बिगिनिंग हो रही है, ट्रांसफॉर्मेशन वाली एनर्जी है, लेकिन साथ में बैलेंस भी होना है आपको, क्योंकि एक टर्निंग पॉइंट तो आया है आपकी लाइफ में रीयूनियन की एनर्जी के लिए, बट इसमें भी आपको बैलेंस रहना है। Divine feminine जो चीज़ें हुई है वो डिवाइन इंटरवेंशन हुआ है, इसमें आपकी कोई भी गलती नहीं है। तो अपने आप को ब्लेम मत करो कि आपने इनर वर्क अच्छे से नहीं किया है या आपने डीएम को कुछ भी बोल दिया है। जो भी हुआ है सब यूनिवर्स की मर्जी से ही हुआ है। तो लेकिन आपके लिए एक एडवाइस है, जो डीएफ अपने इनर चाइल्ड वुंड्स को कैरी की हैं, अभी भी हील नहीं हो पाए हैं, तो प्लीज़ उसको जल्द से जल्द हील करो। जितनी जल्दी आप हील करोगे तो वहाँ पर भी चीज़ें हील होगी, क्योंकि हमारे divine masculine तो इनर वर्क करते नहीं हैं, जो चीज़ें हम करते हैं तो वहाँ पर भी चेंजेस देखने को मिलते हैं। तो जितनी जल्दी आप इनर चाइल्ड और जो भी आपके वुंड्स हैं उसको क्लियर करोगे, हील करोगे, तो वहाँ पर भी आपको चेंजेस देखने को मिलेगा। और कम्प्लीटली अपने divine masculine से डिटैच रहो, उनको मैसेज करने की, कांटेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो एनर्जी अभी, जिस एनर्जी में आप दोनों हो, बहुत ज़्यादा पेन में हो, बात नहीं करना चाहते हो, बट मिस भी बहुत कर रहे हो एक दूसरे को। तो ये सारी चीज़ें हैं, एनर्जी आपके एक न्यू बिगनिंग को बोल सकते हैं, या रीयूनियन की एनर्जी है आपके लाइफ में, जो रीयूनियन बहुत जल्दी होने वाला है divine feminine आपके लिए। कॉन्ग्रेचुलेशन, ये जो अचीव किया है ये सारा क्रेडिट आपको ही जाता है, क्योंकि इतना ज़्यादा पेन अपनी लाइफ में, अपने फाइनेंस को लेके, कार्मिक को लेके, हर जगह से रिजेक्शन आपको भी देखने को मिला है। आपकी लाइफ में भी जब डिवाइन इंटरवेंशन हुआ था तो आपको भी चीज़ें देखने के लिए मिली थी। तो वही चीज़ें divine masculine के साथ हो रही है, क्योंकि जब चीज़ें बैलेंस होगी तभी चीज़ें ठीक होगी। आखिरी आखिरी के टाइम जो होता है बहुत ज़्यादा पेन होता है, और जो ये आने वाला फुल मून है ये एनर्जी बहुत ज़्यादा और बढ़ेगी। तो प्लीज़ केयरफुल रहो और अपनी हेल्थ पे आपको ध्यान रखना है। रेस्ट करो, अगर कुछ करने का मन नहीं हो रहा है तो अजब अजब आप कंटिन्यू करते रहो, और किसी से बात करने की ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं है। अपनी एनर्जी को सेव करो और इन वक्त अगर मन कर रहा है तो करो, अदरवाइज़ जितना आप रेस्ट करोगे उतना आप यूनिवर्स से, अपने divine masculine से, उसकी हायर सेल्फ से आप कनेक्ट कर पाओगे। तो ये थी एनर्जी हाँ, करंट में divine masculine के साथ चीज़ें क्या चल रही है, जो भी आपके साथ चीज़ें हो रही है divine feminine, सिर्फ और सिर्फ आपके divine masculine की एनर्जी है। और हाँ, आपको मिरर नंबर भी बहुत ज़्यादा दिख रहे होंगे।
जो अगर जिस भी सिचुएशन में अगर आप रो रहे हो, आप गुस्सा कर रहे हो, तो सडन आपको मिरर नंबर दिख रहा है, तो आप उस चीज़ को देखो कि कहीं ना कहीं आपकी Divine Masculine की एनर्जी है जो आप मिरर कर रहे हो, तो उस चीज़ को आपको ठीक करना है, तो चीज़ें वहाँ पर भी ठीक होगी। तो ये सारी सिचुएशन है। I hope आप लोगों को समझ आई होगी कि सडन से एनर्जी क्यों चेंज हुई है, क्या न्यू बिगनिंग हो रही है, कौन सा टर्निंग पॉइंट आया है हमारी लाइफ में। तो रेडी रहिए अपने रीयूनियन के लिए। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.